डियर स्टूडेंट, मैं विद्यासागर और आप देख रहे हैं vsk vidyasagar singh का चैनल। तो देखिए, आज की वीडियो में हम बताने जाने जा रहे हैं गोधूलि किताब हिंदी पाठ 9 काव्यखंड हमारी नींद, जिनके लेखक हैं विरेन डंगवाल। तो देखिए, इस पाठ से सबसे पहले हम लोग लेखक के जीवन परिचय के बारे में जानेंगे, फिर पाठ के बारे में जानेंगे और इस पाठ से कौन कौन से क्वेश्चन vvi है और कौन कौन क्वेश्चन इस परीक्षा में आने वाला है वो सारा जानेंगे। तो आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अंत तक देखिएगा। और ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक करके जाइएगा और मेरा चैनल Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe जरूर कर लीजिए। नीचे लाल कलर का बटन दिया गया है, साथ में बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। बेल आइकन दबा लीजिएगा तो आप लोग का और भी आगे वीडियो मिलता रहेगा और देखते रहेंगे और अच्छे से अच्छे मार्क्स आप लोग परीक्षा में ला पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। देखिए, प्रमुख समकालीन कवि विरेन डंगवाल का जन्म 5 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में कार्तिनगर, टिहरी गढ़वाल, उत्तरांचल में हुआ। 5 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस यानी देश आज़ाद होने से 9 दिन पहले, 14 अगस्त को देश आज़ाद हुआ था, 15 अगस्त को मान दिया गया उसका। तो याद रखिएगा आप लोग, इन, इनका विरेन डंगवाल का जन्म है 5 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। मुजफ्फरपुर, सहारनपुर, कानपुर, बरेली, नैनीताल में शुरुआत शिक्षा प्राप्त करने के बाद डंगवाल जी ने इलाहाबाद विश्वविद्यालय में एमए किया और यही से आधुनिक हिंदी कविता के मिथकों और प्रतीकों पर डिलीट की उपाधि पाई। वे उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में बरेली कॉलेज में अध्यापक रहते हैं। डंगवाल जी हिंदी और अंग्रेजी पत्रिका भी करते, मैंने पत्रिका करते थे यानी पत्र लिखते थे, लेखक थे, पत्रकार थे। इन्होंने इलाहाबाद से प्रकाशित अमृत प्रभात में कुछ वर्षों तक घूमता आईना शीर्षक के स्तंभ लेखक भी किया। वे दैनिक अमर उजाला के संपादकीय सलाहकार भी हैं। रचनात्मक विशेषता, विरेन डंगवाल के रचनात्मक यानी कौन कौन सी रचना की है उनके बारे में जान लीजिए। विशेषता क्या है उनकी। कविता में यथार्थ को देखने और पहचानने के विरेन डंगवाल का तरीका बहुत अलग, अनूठा और बुनियादी किस्म का है। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रकाशित उनका पहला कविता संग्रह इसी दुनिया में आज भी उन उनका ही प्रासंगिक एवं महत्वपूर्ण लगता है। उन्होंने कविता में समाज के साधारण जनों और हाशियों पर स्थित जीवन के जो विलक्षण ब्यौरे और दृश्य रचे हैं, वे कविता में और कविता के बाहर भी बेचैन करने वाले हैं। इन्होंने कविता में मार्फत ऐसी बहुत सी वस्तुओं को उपाधि एवं विमर्श के संसार के निर्मित किया है जो प्रायः ओझल और अनदेखी थी। उनकी कविता में जनवादी परिवर्तन की मूल प्रतिज्ञा है। उनकी बुनावट में ठेठ देसी किस्म के साख और आम तत्समक एवं तद्भव क्लासिक एवं देशज अनुभवों की संलक्षिता है। साहित्य उपलब्धि, विरेन डंगवाल को दुष्ट चक्र के श्रेष्ठ काव्य।
संग्रह पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। उन्हें इस दुनिया में रघुवीर सहाय स्मृति पुरस्कार लिया। उन्होंने श्रीकांत वर्मा स्मृति पुरस्कार और कविता तुर्की के महाकवि नाजिम हिकमत की कहानियों के अनुवाद उन्होंने पहल पुस्तिका के रूप में किया। उन्होंने विश्व कविता एवं पोलो नेरुदा वर्तुल ब्रोस्त वास्को पोपा मिसेलवास होबुल तदेउस रुजेविस आदि कविताओं के अलावा कुछ आदिवासी लोग कविताएं भी अनुवाद किए। देखिए ये चीज़ आप लोग को समझ में नहीं आएगा, समझ में नहीं आया या आ गया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये समझने लायक नहीं है। ये इनके द्वारा लिखा गया आदिवासी लोग का कविता है, तो कविता हम लोग के आदिवासी का समझना पड़े हैं, इसलिए हम लोग नहीं समझ पा रहे हैं। तो चलिए हम लोग कहानी के बारे में जानते हैं, इस कहानी में जानना क्या है। तो कविता परिचय। प्रस्तुत है कविता हमारी नींद समय के कवि विरेन डंगवाल द्वारा लिखित कविता संग्रह दुष्ट चक्र में श्रेष्ठता में संकलित है। इसमें सुविधा भोगी आराम पसंद जीवन अथवा हमारी बेपरवाहियों के बाहर विपरीत परिस्थिति से लगातार लड़ते बढ़ते जाने वाले जीवन का चित्रण किया गया है। देखिए लगातार हम लोग जीवन से अपने लड़ते हैं, जूझते हैं और आगे बढ़ते जाते हैं, तो उन्हीं के बारे में इस कहानी में बताया गया। तो कहानी को चलिए हम लोग जान लेते हैं। हिंदी समकालीन काव्य धारा के प्रमुख कवि विरेन डंगवाल ने अपनी कविता हमारी नींद में समाज की साधारण जनों और हाशियों पर स्थित जीवन के विलक्षण ब्यौरों और दृश्य रचे हैं। इसमें समाजवादी परिवर्तन की मूल प्रतिज्ञा और उनकी बनावट में यथार्थ चित्रण है। सुविधा भोगी आरामतबली एवं बेपरवाही से बढ़ता हुआ जीवन क्रम को दर्शाया है। कवि जीवन के विषम परिस्थितियों के रंगीन एवं काल्पनिक वातावरण को समझौता कर लेते हैं। भौतिकवादी सुख सुविधा को बिंब रूप में दर्शन कराते हुए कवि कहते हैं कि मनुष्य सुविधा भोगी बनकर राम की नींद सोता रहता है, लेकिन प्रकृति विकास कर्म को अनवरत जारी रहती है। देखिए मनुष्य तो अपना सोने का काम करता है, सोता है नींद में यानी, लेकिन प्रकृति का जो समय है वो चलता रहे, अनवरत वो जारी है, यानी चलता रहता है लगातार, यानी कंटिन्यूअस में चलता रहता है, ये रुकने वाला नहीं है। जैसे प्रकृति प्रदत्त वस्तु पेड़ पौधे अपने जीवन क्रम में सिलसिले में पहले बीज के रूप में धरती के नीचे जाते हैं, फिर अंकुर रूपी कोमल संज्ञो सतह की रूपी छत को तोड़कर बाहर निकल जाते हैं। कवि पुनः मक्खी जीवन कर्म में विषम विषय में कहते हैं कि अल्पायु में जीवन यापन करने वाले मक्खी अपने जीवन में सुख दुख को भोगते हुए जीवन लीला समाप्त कर ली। कई शिशु उत्पन्न किए, कई दंगे फसाद हुए और बम धमाके हुए। जीवन क्रम में अत्याचार करने वाले और अत्याचार सहने वाले सिलसिला चलता रहता है। अतः मानव अपनी ही गति को आरोह अवरोह के साथ बढ़ता रहता है। आरोह अवरोह का मतलब आप लोग समझ रहे हैं कि कोई कम बेसी यानी साथ मैंने बढ़ता रहता है कम बेसी करके, तो प्रकृति भी अपने कर्तव्य पथ पर अग्रसर रहती है।
पुनः कवि मानव जीवन चक्र को चित्रण करते हुए कहता है कि जहाँ झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले गरीब लोग हैं, जो केवल किसी तरह के रौ अपने पेट के ज्वाला शांत करने की अपेक्षा कुछ नहीं जानते, वहाँ भी विलासी लोग भगवती जागरण तथा अन्य ढोंगी कार्यक्रम के आड़ में लाउड स्पीकर बजवा कर ठगने का कार्य करते हैं। आप लोग जानते हैं जहाँ भी पूजा होता है, जहाँ भी महोत्सव होता है, तो वहाँ पे लाउड स्पीकर और डीजे बजाकर कोई कोई ठगने वाला होता है। ठगने वाला कहने का मतलब पैसा कमाने वाला, तो पैसा कमाने वाला तो बात ठीक है, लेकिन जो ठगने का बात हुआ, जो बहुत ज़्यादा पैसा ले लेते हैं, किसी किसी से ठग लेते हैं, उनके बारे में बता रहे हैं। देखिए, साथ ही समाज के कुछ लोग सुभी शिक्षित होकर भी मानवता के परिभाषा को झुटलाते हैं और अत्याचारियों के साथ जुटाए गए साधनों के मुख होकर देखते रहते हैं। हम आराम तलबी जिंदगी में कर्महीनता का परिचय देकर मानवता को कल, कलंकित करने का पीछे नहीं हट रहे हैं, यानी मानवता का कलंकित कर रहे हैं, यानी अपमान कर रहे हैं मानव जीवन का। इनमें आज भी ऐसे लोग हैं जो अपने सामने कमजोर, बेबस एवं मजबूर लोगों का अत्याचारियों के द्वारा होते अत्याचार को देखकर केवल सोचकर चुप रह जाते हैं कि यह मेरा अधिकार क्षेत्र बाहर है। यानी कहने का मतलब जो भी अत्याचार करता है तो वो समझ लेता है कि ये मेरे बस की बात नहीं है, इसको छोड़ो हटाओ, ये मेरे घर का नहीं है, मेरा नहीं, ये स्वप यानी स्वपन नहीं लगाना चाहते, यानी अपना नहीं बनाता है, ये सोचता है ये दूसरे पर अत्याचार हो रहा है, होने दो, उससे मेरे को क्या। तो देखिए इस तरह से अगर पूरा समाज सोच ले तो हम लोग का समाज और भी बिगड़ता जाएगा और भी खराब होता जाएगा। तो इसी के बारे में हम हमारे कवि जी बताए हैं विरेन डंगवाल ने। तो देखिए इस पार्ट से आप लोग का एग्जाम में कौन कौन से प्रश्न आने वाला है जान लीजिए। तो आ, आ, आप लोग जानते हैं हमारी नींद, नींद के बारे में तो जानते हैं ना, हम लोग अगर सोते रहते हैं लेकिन प्रकृति अनवरत बढ़ते रहता है, आप लोग जान गए। लेकिन कुछ लोग जो होते हैं दूसरे को दबाने या अत्याचार करने के लिए होते हैं, तो उन्हीं के बारे में बताया गया था। देखिए सबसे पहले मेरी नींद के दौरान कुछ बढ़ गए, क्या बढ़ गए? तो इंच में इंच बढ़ गई। यानी देखिए हम लोग का जब नींद लगता है तो क्या बढ़ता है, तो इंच बढ़ गया जाता है, यानी हम लोग कुछ ना कुछ इंच तक बढ़ जाते हैं। कहने का मतलब थोड़ा ही बढ़ते हैं लेकिन नींद के अनुसार बढ़ते रहते हैं। विरेन डंगवाल का जन्म स्थान क्या है, जन्म स्थान क्या है या कहाँ है, तो आप लोग याद रखिएगा कीर्ति नगर, कीर्ति नगर याद रखिएगा। ये भी वी आई क्वेश्चन है, ये इस बार आने वाला भी है, तो ठीक है याद रखिएगा। डंगवाल जी ने एम ए कहाँ से किया, तो एम ए किया था आप लोग जानते हैं कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय से। कहानी में मैं बताया था तो आप लोग याद होगा। तो देखिए विरेन डंगवाल की रचना कौन है, तो विरेन डंगवाल की रचना अनेक है, लेकिन हमारी नींद याद रखिएगा, हमारी नींद जो कि यही पाठ है। नींद के दरमियान कुछ इंच कौन बढ़ गए, तो ये बढ़ गए पेड़, पेड़ कुछ इंच बढ़ जाते हैं। जैसे हम लोग सोए हुए रहते हैं तो पेड़ थोड़ा बढ़ जाता है, पेड़ कभी नहीं सोता है, लेकिन हम लोग सोते हैं, हम भी लोग बढ़ते हैं लेकिन पेड़ जितना नहीं बढ़ते। पेड़ तो प्रकृति के नाज है, हम लोग का जीवन है।
हमारी नींद के दरमियान पौधे कितने वृद्धि हो गए? तो पौधे याद रखिएगा आप लोग, तो कुछ सूत या कुछ इंच कह सकते हैं, तो ये आपको याद रखना है क्योंकि इस सब परीक्षा में आने वाला है। किसने अपने कोमल सींगों से ढकेलना शुरू किया? तो ये अंकुर ने। अंकुर जो होता है यानी जो बीज होता है धरती में हम बोले बोते हैं, वो जब अंकुर जाता है तो वो ऊपर के जो पत्थर होता है, पत्थर या माटी या मिट्टी कुछ भी कह लीजिए, तो उसको अपने सींग से ढकेलते हुए ऊपर की ओर उठ जाता है और पौधा बन जाता है, पौधा से वृक्ष बन जाता है। देवी जागरण कहाँ हुआ? तो देवी जागरण हुआ था ये गरीब बस्तियों में, याद रखिएगा गरीब बस्ती में। ये बार बार क्वेश्चन आने वाला है तो इसलिए याद रखिएगा। इसी दुनिया में किसकी कृति है? तो ये है विरेन डंगवाल की। कविता में देवी जागरण कहाँ हुआ? तो याद रखिएगा आप लोग गरीब बस्ती में हुआ था। अत्याचारियों का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो ये है अन्यायी, यानी जो अन्याय करते हैं। झगड़ा फसाद कौन समाज है? तो झगड़ा फसाद है वो द्वंद्व समाज से, ठीक है। तो आप लोग याद रखिए विरेन डंगवाल का जन्म कब हुआ था? तो ये भी याद रखिए, ये तो आने वाला ही, ये नहीं तो दूसरा कोई आएगा, लेकिन इस पे जान लीजिए अस्सी परसेंट चांस रखिए तो ये आने वाला है विरेन डंगवाल का जन्म। तो ये है पाँच अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और ये वीडियो अपने दोस्त के पास शेयर करना ना भूलिएगा।